Hello Friends, कैसे हैं आप सब। आज हम देखने वाले हैं मिसिंग फिगर्स वाले क्वेश्चंस को किस तरह से सॉल्व किया जाता है। आपने देखा होगा कि चैप्टर के एंड में इवैल्यूएशन क्वेश्चंस हैं, है ना, क्वेश्चंस विथ मिसिंग वैल्यूज। तो इनको कैसे सॉल्व करना है वो हमें अभी यहाँ पे देखेंगे। बहुत सिंपल रहता है, बहुत सिंपल, थोड़ा सा आपको दिमाग का इस्तेमाल करना है, बाकी तो फॉर्मेट वगैरह भी बना रहता है, सब कुछ किया है, आपको खाली मिसिंग फिगर्स फाइंड करने हैं, ठीक है। फॉर्मेट वही कॉपी पेस्ट किया, नीचे क्वेश्चन आपको दिया हुआ है ना, वैसा वैसा आपने फॉर्मेट बनाया और मिसिंग फिगर्स जहाँ जहाँ थे वहाँ वहाँ आप लिखते जाएंगे, ठीक है। और वर्किंग नोट डेफिनेटली जहाँ जहाँ आपको लगता है कि ज़रूरत है वहाँ पे अपन ने वर्किंग नोट भी दे दिया। देखो मैं बता रहा हूँ आपको, In the following machinery account, determine the missing values if depreciation is charged at 10% per annum as straight line method. तो हमको स्ट्रेट लाइन मेथड है ये पता चल गया, 10% है रेट ऑफ Depreciation ये भी पता चल गया, ठीक है। अब आप सबसे पहला यहाँ पे देखेंगे कि कहाँ कहाँ मिसिंग फिगर्स हैं। देखो ये मिसिंग फिगर्स हैं, इधर है, इधर इधर इधर, ये दिया हुआ है, तो इसके बाद तो सब फाइंड हम कर ही सकते हैं। वैसे भी तो क्वेश्चन पूरा सॉल्व करते हैं हम, हमारे पास क्या दिया रहता है, मशीनरी इतने में खरीदी, उसके बाद करते रहो आप खुद सॉल्व, है ना। तो मशीनरी कितने में खरीदी ये तो यहाँ पे भी दिया हुआ है, और कब खरीदी वो भी दिया हुआ है। अब आपको दिक्कत क्या है, आपने खरीदी 1 अक्टूबर 2016 को, राइट, ठीक है। और कितने में खरीदी, एक चालीस प्लस दस हजार इंस्टॉलेशन दिया हुआ है, मतलब टोटल कितना हो गया, 1,50,000 की हो गई मशीनरी। अलग अलग लिखने की हालांकि जरूरत नहीं है, मैं क्वेश्चन में लिखा हुआ है जैसे भी है। तो 1,50,000 की हो गई मशीनरी। कब खरीदी है, 1 अक्टूबर को। ये ईयर एंड हमारा कब हो रहा है, 31 मार्च को। तो कितना Depreciation होगा, 6 महीने का होगा, अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च, राइट। तो 1,50,000 का 1 लाख यहाँ पे भी कर सकते हो आप, वर्किंग दे सकते हो, 1,50,000 into ten by hundred into six by twelve, तो 10% हो जाता है 15,000 और 6 महीने का हो जाता है 7,500, राइट। तो 1,50,000 माइनस 7,500 बैलेंसिंग करना है तो हो जाएगा 1,42,500। पर आप कॉमन सेंस का इस्तेमाल कीजिए, दिमाग खुला रखिए, अपने आप आपको बनेगा और समझ में भी आएगा अगर कहीं गलती हुई है तो। ये 142,500 जो है ये ऑब्वियस सी बात है इधर आ जाता है टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, तो ये 142,500 यहाँ पे भी आप देख सकते हो 142,500 ही दिया हुआ है और कुछ तो है नहीं, तो ये आपका जो कैलकुलेशन है यहाँ तक सही है, ठीक है।
अब इस पे Depreciation होगा पूरे साल का, तो ध्यान रखिएगा स्ट्रेट लाइन मेथड है, ओरिजिनल कॉस्ट मेथड है, Depreciation किस पे होगा, इसी पे होगा, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड पे ही होगा। वन लाख फिफ्टी थाउजेंड पे टेन परसेंट पूरे साल का कितना होता है, फिफ्टीन थाउजेंड। बैलेंस कितना हो गया, one forty two five hundred minus fifteen thousand, मेरे ख्याल से होगा one twenty seven five hundred, right. कोई दिक्कत? अब अगेन मैंने यहाँ पे बैलेंस लिख दिया one twenty seven five hundred, again आपका Depreciation फिर से उतना ही होगा फिफ्टीन थाउजेंड, और ये हो जाएगा one one two five zero zero. ठीक है, सिंपल है, बहुत सिंपल है। तो मैं चाहूँगा कि अगला क्वेश्चन आप खुद से ट्राई करें, आपको बनेगा, डेफिनेटली बनेगा, थोड़ा सा बस कॉमन सेंस और दिमाग का इस्तेमाल करें, डेफिनेटली बनेगा। ठीक है, शुरुआत कीजिए एटलीस्ट। चलो हम फिर मिलते हैं अगले क्वेश्चन में, बाय बाय।